नमस्कार दोस्तों, Education 24 में आपका स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि ekik niyam ka sawal कैसे हल किया जाता है। तो दोस्तों देखिए, ekik niyam ka sawal जो होता है उसको ज्ञात करने के लिए दोस्तों सबसे पहले हमें क्या करना होता है, सबसे पहले हमें एक वस्तु का मूल्य ज्ञात करना होता है। जैसे मान लीजिए कि अगर कोई आपसे कह दे कि पाँच किताबों का मूल्य पचपन रुपये है तो आठ किताबों का मूल्य ज्ञात कीजिए। तो दोस्तों सबसे पहले हमें तो यहाँ पे दिया हुआ है पाँच किताबों का मूल्य पचपन रुपये। तो सबसे पहले हमें दोस्तों अगर हम एक किताब का मूल्य ज्ञात कर लेंगे कि एक किताब का मूल्य कितना है, तो दोस्तों हम आठ किताबों का मूल्य भी ज्ञात कर लेंगे। तो दोस्तों इसका सूत्र ये होता है कि अगर हमें एक वस्तु का मूल्य ज्ञात करना है तो उसके लिए हम क्या करते हैं, उसके लिए दोस्तों हम दी गई वस्तुओं का मूल्य, ठीक है, और बटा वस्तुओं की संख्या, यानी कि अगर हमें एक वस्तु का मूल्य निकालना है तो दी गई वस्तुओं का मूल्य, ठीक है, जैसे दी गई वस्तुओं का मूल्य जितना रहेगा और वस्तुओं की संख्या जितनी रहेगी उससे हम उसमें भाग कर देंगे तो हमारा एक वस्तु का मूल्य निकल जाएगा। अब मान लीजिए दोस्तों अगर कह दिया जाए कि दी गई वस्तुओं का मूल्य ज्ञात कीजिए, तो दी गई वस्तुओं का मूल्य ज्ञात करने के लिए जो है कि एक वस्तु का मूल्य गुणे वस्तुओं की संख्या, इन दोनों में हम गुणा कर देते हैं तो हमारा एक दी गई वस्तु का मूल्य ज्ञात हो जाता है। तो दोस्तों आइए इसको हल करते हैं और अच्छे तरीके से समझते हैं कि ekik niyam का जो सवाल होता है उसे कैसे हल किया जाता है। तो दोस्तों देखिए, सबसे पहले क्वेश्चन आप पढ़ लीजिए। क्वेश्चन कह रहा है कि पाँच किताबों का मूल्य पचपन रुपये है तो आठ किताबों का मूल्य ज्ञात कीजिए। तो दोस्तों यहाँ पे पाँच किताबों का मूल्य पचपन रुपये दे रहा है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक किताब का मूल्य ज्ञात करेंगे, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे चूंकि चूंकि पाँच किताबों का मूल्य, चूंकि पाँच किताबों का मूल्य बराबर कितना है, पचपन रुपये है। चूंकि पाँच किताबों का मूल्य पचपन रुपये है तो एक किताब का, इसलिए इसलिए एक किताब का मूल्य निकालेंगे, इसलिए एक किताब का मूल्य बराबर, एक किताब का मूल्य बराबर कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा दोस्तों पचपन बटा पाँच, ठीक है। क्योंकि देखिए यहाँ पे सूत्र जो मैं आपको बताया, एक वस्तु का मूल्य निकालने के लिए दी गई वस्तुओं का मूल्य, तो यहाँ पे दी गई वस्तुओं का मूल्य पचपन है और वस्तुओं की संख्या कितनी है, वस्तुओं की संख्या दोस्तों पाँच है, पाँच किताबों का मूल्य पचपन। तो दी गई वस्तुओं का मूल्य पचपन है और वस्तुओं की संख्या पाँच है, तो हम क्या करेंगे कि पचपन में पाँच ऐसे भाग कर देंगे तो हमारा एक किताब का मूल्य निकल जाएगा। तो हम यहाँ पे एक किताब का मूल्य निकाल लेते हैं। तो दोस्तों ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा दोस्तों पाँच में अगर पचपन में पाँच से भाग करेंगे तो ये हो जाएगा पाँच पचे पाँच एकम पाँच और पाँच एकम पाँच, ग्यारह पचे पचपन। तो ये हो गया दोस्तों हमारा ग्यारह, यानी कि एक किताब का मूल्य हमें पता चल गया कि एक किताब का मूल्य कितना है, ग्यारह रुपये है। तो जब हमें एक किताब का मूल्य पता चल गया तो अब हम क्या करेंगे, हम आठ किताबों का मूल्य निकालेंगे। तो आठ किताबों का मूल्य निकालते हैं तो लिखेंगे इसलिए इसलिए आठ किताबों का मूल्य बराबर, इसलिए आठ आठ किताबों का मूल्य बराबर कितना हो जाएगा। आठ किताबों का मूल्य निकालने के लिए क्या करेंगे हम, एक वस्तु का मूल्य और वस्तुओं की संख्या, ठीक है, इसमें हम क्या करेंगे, गुणा कर देंगे। तो एक वस्तु का मूल्य हमारा निकल गया है ग्यारह रुपये और वस्तु की संख्या कितनी है, आठ है। तो हम ग्यारह में क्या करेंगे, आठ से गुणा कर देंगे, तो ये हो जाएगा दोस्तों अट्ठासी। तो दोस्तों ये आ गया हमारा अट्ठासी रुपये, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे अतः अतः आठ किताबों का मूल्य बराबर, अतः आठ किताबों का मूल्य बराबर अट्ठासी रुपये, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको समझा दूं कि सबसे पहले आपको क्या करना है। देखिए क्वेश्चन पहले पढ़ लीजिए। क्वेश्चन कह रहा है कि पाँच किताबों का मूल्य पचपन रुपये है, तो आठ किताबों का मूल्य ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम एक किताब का मूल्य ज्ञात करेंगे, क्योंकि जब हम एक किताब का मूल्य ज्ञात कर लेंगे तो उसके बाद आठ किताब का मूल्य हमें ज्ञात करने में कोई दिक्कत नहीं होगा। तो सबसे पहले हम एक किताब का मूल्य ज्ञात करेंगे, तो एक किताब का मूल्य बराबर कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा पचपन बटा पाँच। तो एक किताब का मूल्य हमारा आ गया ग्यारह रुपये। अब हम क्या करेंगे कि लिखेंगे इसलिए आठ किताबों का मूल्य, तो आठ किताबों का मूल्य निकालने के लिए हम ग्यारह में आठ से गुणा कर देंगे तो हमारा अट्ठासी रुपये निकल जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप जो है कि बहुत ही आसान तरीके से ekik niyam ka sawal हल कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो को यहीं पे क्लोज करते हैं और मिलता हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर। थैंक.